देश का सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश में एक के बाद एक घट रही अपराध की घटनाएं कानून व्यवस्था का मुंह चिढ़ा रही हैं और इसी को लेकर समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने सूबे की योगी सरकार को एक बार फिर घेरा है। अखिलेश यादव की माने तो पूरे उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था ध्वस्त है। खुलेआम लूट, हत्या और दुष्कर्म के मामले सामने आ रहे हैं, लेकिन सरकार इन पर शिकंजा कसने में नाकाम है, क्योंकि सूबे में जो मुख्यमंत्री हैं उनकी बात ना उनके सहयोगी मंत्री सुन रहे हैं और ना अधिकारी, जिससे प्रदेश में अराजकता फैल गई है। वहीं सूबे में भ्रष्टाचार भी चरम पर है। राज्य सरकार की गड्ढा मुक्त योजनाएं भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गई हैं। तबादले के नाम पर वसूली हो रही है। निजी मेडिकल कॉलेज में फीस के नाम पर जबरदस्त वसूली चल रही है। तो वहीं मुख्यमंत्री की घोषणाएं भी फाइलों में कैद होकर रह गई हैं, बाहर आने का नाम नहीं ले रही हैं। अखिलेश यादव ने कहा कि यह बात किसी से छुपी नहीं कि तबादले की तय अवधि खत्म होने के बाद भी कई ऐसे विभाग हैं जिनमें तबादले हो रहे हैं और यह खेल मंत्री के स्तर तक चल रहा है। ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि जब अखिलेश यादव ने योगी सरकार को निशाने पर लिया हो। इससे पहले भी कई बार कानून व्यवस्था को लेकर अखिलेश यादव सरकार पर चुटकी लेते रहे हैं। दरवेश हत्याकांड में भी उन्होंने सरकार को घेरा था। इतना ही नहीं, अखिलेश यादव आए दिन प्रदेश में बलात्कार, हत्याओं और राजनीतिक हमलों पर ट्वीट कर योगी सरकार पर निशाना साधते रहते हैं। वहीं इन सब के बीच 9 अगस्त को भी पूरे प्रदेश में समाजवादी पार्टी ने क्रांति दिवस पर सूबे की योगी सरकार के खिलाफ हल्ला बोल प्रदर्शन किया था। साथ ही इस दौरान समाजवादी पार्टी ने azam khan पर एक तरफा हो रही कार्रवाई के खिलाफ भी आवाज उठाई। आपको बता दें कि जौहर यूनिवर्सिटी को लेकर प्रशासन का डंडा azam khan पर जमकर चल रहा है। azam khan पर दो दर्जन से ज्यादा केस दर्ज हो चुके हैं। समाजवादी पार्टी का मानना है कि योगी सरकार जानबूझकर azam khan को निशाना बना रही, जिसको लेकर समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने अखिलेश यादव के आह्वान पर रामपुर में विरोध प्रदर्शन भी किया था। मतलब सीधा सा है, तब और अब अखिलेश यादव सीधे तौर पर योगी सरकार को खुले में चुनौती दे रहे हैं। जानकारों की माने तो यूपी में होने वाले उपचुनाव से पहले अखिलेश यादव पूरी तरह से एक्टिव हो गए हैं, जो समाजवादी पार्टी के नजरिए से न सिर्फ बढ़िया है बल्कि कार्यकर्ताओं में भी जोश बढ़ गया है। दरअसल सत्ता पक्ष ठीक से काम करे, ये विपक्ष की भूमिका पर तय होता है। एक मजबूत विपक्ष ही सही मायनों में सरकार चलाता है और उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव एक सही विपक्ष की भूमिका निभाते नजर आ रहे हैं। और ये इसलिए भी जरूरी है कि योगी सरकार सूबे में बड़े वादों के साथ आई थी, मगर यूपी में कोई ऐसा दिन नहीं जब अपराध दस्तक ना देता हो। अपराधी बेखौफ हैं, ना उन्हें कानून का डर है ना प्रशासन का। यूपी में इस बदहाल व्यवस्था को लेकर अखिलेश यादव लगातार सवाल उठा रहे हैं ताकि सरकार जागे और अपराधियों पर लगाम लगाए।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेसबुक पर। और ज्यादा जानकारी के लिए न्यूज नशा की वेबसाइट पर जाएं। आपको टाइप करना होगा सिर्फ न्यूज नशा।